स्वामी विवेकानन्द एक डॉक्टर का बहुत सम्मान करते थे वो उनसे कहते थी कि आप मन, वचन, कर्म और आचनर से सन्यासी है मुझे आपके भीतर बड़े सद्गुणों के दर्शन होते है डॉक्टर सहब बेहत साधारन तरीके से रहते थे उन्हें देखकर कोई यह अंदाजा नहीं लगा पाता था कि वह कोई बहुत बड़े डॉक्टर है एक दिन वह पैदल अपने दवा खाने जा रहे थे पारिश होने वाली थी एक आदमी को अपनी चट ठीक करानी थी मदद के लिए उसने एक मजदूर को बुलाया था और दर्वाजे पर खड़ा उसका इंतजार कर रहा था उधर से जा रहे डॉक्टर सहाब को सामान व्यक्ति समझ उनसे बोला कि चट ठीक करने में आप मेरी मदद कर दे मजदूर को बुलाया था वह आया नहीं मैं आपको पारिश्रमिक दे दूँगा डॉक्टर उस आदमी के कहे अंसार चट ठीक कराने में मदद में लग गए उसी सड़क से वहां के एक बड़े प्रतिस्ठिट रेक्ती गुजर रहे थे डॉक्टर सहाब को यह सब करता हुआ देख वह बोले यह आप क्या कर रहे हैं जवाब मिला आज मुझे रोग्यों के इलाज के बदले यह काम ज़्यादा ठीक लगा इस सज्जन ने मुझे सहायता मागी सो मैं मदद कर रहा हूँ जब यह बात जोपड़ी वाले उस व्यक्ती ने सुनी तो वह पानी पानी हो गया वह उनके पैड पकड़ कर बोला मुझे नहीं मालूम था कि आप इतने बड़े आत्मी है डॉक्टर सहाब ने कहा मैं और मेरे एक मित्र विवेकनन मानते हैं कि धर्म को किताबों से निकाल कर आचरण में धालना होगा आपने तो मुझे अपने धर्म को आचरण में धालने का सुवसर दिया मुझे आज बहुत बड़ा लाब हुआ है यह थे बंगाल के प्रठ्षा डॉक्टर नाग बाद में वेकननने उनकी यह कहानी सुनाई और संदेश दिया कि हम लोगों के जीवन में जो सबसे खराब ग्रह है वह है अहंकार और अहंकार सिर्फ सेवा से ही मिठ सकता है